Hello everyone, welcome to Dhruv D education channel. और कल हमने Fundamental Rights से रिलेटेड क्वेश्चन डिस्कशन किए थे, जिसमें हमने 50 प्लस क्वेश्चंस का क्विक रिवीजन कर लिया था और आज उससे आगे के क्वेश्चंस का रिवीजन करेंगे। और Polity की, ये Polity का जो पार्ट फिफ्थ था उसका सेकंड पार्ट होगा, ठीक है। और अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा जो educational ग्रुप है उसमें शेयर करें। चलिए तो शुरू करते हैं आज की क्लास। और फर्स्ट क्वेश्चन है, डिस्कशन करते हैं first question, which of the following is not correctly match. इसमें बताना है, आर्टिकल्स दिए हैं और ये देखना है कि कौन सा आर्टिकल करेक्टली मैच नहीं है। फर्स्ट आर्टिकल है 22.1, article right to be defended by a legal practitioner of her of his choice. तो आर्टिकल 22 जो है ये हमें आ, मतलब जब गिरफ्तारी हो जाती है तो उसके बारे में हमें संरक्षण प्रोवाइड करता है। तो आर्टिकल 22 हमें क्या बताता है कि हमें अपनी मर्जी का, अपनी चॉइस का एक लीगल प्रैक्टिशनर चुनने का अधिकार है अगर हम गिरफ्तार हो जाते हैं तो उस टाइम पे। आर्टिकल 22.4 क्या कह रहा है कि no law providing for preventive detention shall authorise the detention for a period longer than 3 month. और इसने कहा है कि किसी को भी अगर गिरफ्तार कर लिया गया है, डिटेंशन के रूप में गिरफ्तार किया गया है, तो उसको 3 मंथ से ज़्यादा तुम बंदी के रूप में नहीं रख सकते हो। और आर्टिकल 22.2 ये कह रहा है कि parliament may by law prescribe the circumstance under which a person may be detain for a period longer than 3 months. तो ये रॉन्ग है, आर्टिकल 2.2 में ये बात नहीं कही गई है, तो इसका आंसर भी सी हो गया क्योंकि इसमें not match पूछा है ना। और आर्टिकल 20.1 किसकी बात करता है, no person who is arrested shall be in custody without being informed as soon as may be of the ground of her such arrest. इन्होंने कहा है कि कोई भी पर्सन जो है बिना उसको रीज़न बताए हुए कि तुम्हें किस आधार पे हम गिरफ्तार कर रहे हैं तो उसको कस्टडी में नहीं डाल सकते हो आप, पहले उसे रीज़न बताना पड़ेगा उस चीज़ के लिए। डिटेल देखते हैं इसकी। आर्टिकल 22.2 में क्या कहा गया है कि every person who is arrested and detain in custody shall be produced before the nearest magistrate within a period of 24 hours. ठीक है, अगर गिरफ्तार कर लिया है किसी पर्सन को तो उसे 24 आवर्स के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना ही पड़ेगा। Such arrest excluding the time necessary for the journey from the place to arrest to the court of the magistrate. और इसमें सारा टाइम इंक्लूड है, वो टाइम भी जहाँ से उसको, जहाँ से उसकी मतलब time for the from the place जहाँ से उसको अरेस्ट किया गया था वहाँ से लेके उस टाइम को काउंट किया जाता है और मजिस्ट्रेट के सामने पेश करने तक का टाइम। तो ये 24 घंटे बैठता है और 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने उस व्यक्ति को पेश करना बहुत ही ज़रूरी है।
नहीं तो उसका जो, उसकी जो अरेस्ट होता है उसको इलीगल करार दे दिया जाता है। Next question, in the context of polity which one of the following would you accept as the most appropriate definition of liberty. In four statement दिए गए हैं, इनमें से देखना है कि सबसे बेस्ट डेफिनेशन क्या हो सकती है लिबर्टी की। तो protection against the tyranny of political rulers, तो ये तो लिबर्टी की, ये तो सही नहीं है कि हम पॉलिटिकल रूलर के अगेंस्ट प्रोटेक्शन कर दें। और एब्सेंस ऑफ रेस्ट्रेंट, और बिल्कुल जो मतलब लिमिटेशंस हैं, रूल हैं, ला है, वे सब हटा दें, कोई लिमिटेशन ना रखें तुम्हारे ऊपर, पूरी तरह से तुम्हें स्वतंत्र छोड़ दें, तो ये भी अप्रोप्रिएट डेफिनेशन नहीं है। Opportunity to do whatever one likes, और तुम्हें वो अपॉर्चुनिटी दे दे जो तुम्हारा मन करे तुम वो करो। फोर्थ है opportunity to develop oneself fully, अपने आप को अच्छे से डेवलप करने की अपॉर्चुनिटी दी जाए, तो इसका आंसर डी हो गया है। Option A and B gives a negative perception of liberty, negative ही है कि पूरी तरह से तो नहीं, अगर ये तो छूट नहीं दी जा सकती कि तुम प्रोटेक्शन करो, और ना ये दे सकते हैं कि पूरी तरह से तुम्हें हर रेस्ट्रिक्शन से बिल्कुल फ्री कर दें। Option C is related to anarchy and lawlessness, और ऑप्शन सी ये है कि पूरी मतलब क्या कहा गया ऑप्शन सी में कि जो तुम्हारा मन करे तुम्हें वो सब करने की परमिशन दे दी जाए, तो ये क्या है, ये एक अनार्की को, अनार्की से रिलेटेड वर्ड है और मतलब बिल्कुल ला को ख़त्म करता है, ला नहीं, फिर ये ला को मानता नहीं है। और option D provides a positive conception, केवल ऑप्शन डी में ही पॉजिटिव बात की गई है। The term liberty means the absence of restraints on the activities of individuals and at the same time providing opportunity for the development of individual personalities. ठीक है, टर्म जो लिबर्टी है इसका मतलब ये है कि कुछ restri-, the absence of restraints on the activities of individual, जो इंडिविजुअल की एक्टिविटी है उस पर क्या करा जाए, रेस्ट्रिक्शन को हटाया जाए और उनको अपने पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के लिए उनको मौके दिए जाएं, अपॉर्चुनिटी दी जाए। Liberty that our constitution provide for the provision of reservation, protection of minority right, prohibition of discrimination on the ground of religion, race, caste, sex और birth of place, etc. provide for creating an enabling atmosphere where an individual can develop themselves fully. ठीक है, तो उनके साथ डिस्क्रिमिनेशन ना किया जाए किसी भी आधार पे, है ना, उनको माइनॉरिटी जो है उनको रिजर्वेशन प्रोटेक्शन दी जाए और उनको ऐसा एटमॉस्फेयर दिया जाए ताकि वे अपने आप का पूरी तरह से डेवलपमेंट कर सकें। तो ये लिबर्टी की असली परिभाषा है। नेक्स्ट है which article of the Indian constitution protect persons right to travel abroad. तो कौन सा आर्टिकल जो है ये जो हमारा राइट है अब्रॉड में ट्रैवल करने का, इसको प्रोटेक्ट करता है, तो ये दिया गया है article 21। In the case of Maneka Gandhi versus Union of India 1978, the Supreme Court held the right to travel abroad is a fundamental right and is secured by Article 21. विदेश में यात्रा करना हमारा एक Fundamental Right है और ये किसमें है? आर्टिकल 21 में। केस भी रिलेट, इससे रिलेटेड केस का भी ध्यान रखना है। केस कौन सा है? Maneka Gandhi versus Union of India 1978 का केस है ये। Which one of the following right is available under Article 19(1 clause D read with Article 21? तो यह है राइट टू प्राइवेसी से रिलेटेड है। In the Govind versus State of MP and ANR 1975 and Malak, Malak Singh and Organization versus State of Punjab and Haryana and Organization 1980, Supreme Court held that the right to privacy is implicit under article. Right to privacy किसके अंदर है? 21 आर्टिकल के अंदर है। This right is the right to be let alone. In the context of surveillance, it has been held that surveillance, if intrusive and seriously encroaches on the privacy of citizen, can infringe the freedom of movement guaranteed by Article 19(1) D and Article 21. ये हो गया। तो इसमें कौन सा था, क्या कहा इसने कि which one of the following right is available under Article 19(1) D read with Article 21, तो ये है राइट टू प्राइवेसी। नेक्स्ट है which one of the following does not fall within the purview of Article 21 of the Constitution. इनमें से बताने की कौन सा आर्टिकल 21 के अंदर नहीं आता है, तो ये कैपिटल पनिशमेंट नहीं है। बाकी medical aid to injure by doctor, ये भी आर्टिकल 21 ने हमें राइट दिया है। और sexual harassment of women at work place, इसके अगेंस्ट भी हमें राइट दिया है। और pollution of the quality of water, तो इसके अगेंस्ट भी हमें राइट दिया है। Article 21 of the Indian Constitution provide that no person shall be deprived of his life or personal liberty except according to the procedure established by law. Honorable Supreme Court of India and widen the scope and orbit of right to life and personal liberty at various occasions. According to questions given here, option D is correct from decision of Bachan Singh versus State of Punjab. It is now clear that the provision capital punishment as given in section 302 में दिया जाता है, आईपीसी की जो धारा है 302 is not violative of Article 21। ये कह रहे हैं कि आर्टिकल 21 का के लिए वायलेटिव नहीं है of the Constitution because it is given only for serious crime.
So capital punishment does not come under the provision of article 21 of the constitution. ठीक है, तो इन्होंने कहा है कि जो आईपीसी की धारा है 302, तो वो है आर्टिकल 21 को वो वॉयलेट नहीं करती है। और ये किस में लगाई जाती है धारा, जब सीरियस क्राइम करता है कोई तो उस पर ये धारा लगाई जाती है। इसलिए जो कैपिटल पनिशमेंट है वो ट्वेंटी, आर्टिकल 21 के अंतर्गत नहीं आता है। नेक्स्ट डिटेल देखते हैं आगे इसकी। Option comes under the right to life and personal liberty as it has been declared by SC through following decision as medical aid to injured by doctor Parmanand Katara versus Union of India 1989 SC। ठीक है, तो इसमें मेडिकल एड दी जानी चाहिए डॉक्टर के द्वारा इंजर्ड पर्सन को, तो इसका राइट दिया गया था इस केस के अंदर। और sexual harassment of women at work place, ये था Vishakha versus state of Rajasthan in 1997 SC। ठीक है, इस केस में सेक्सुअल हरासमेंट होता है जो वर्क प्लेस पे वुमेन का, तो उसके अगेंस्ट राइट दिए गए थे। और pollution of the quality of air Subhash Kumar versus state of Bihar, तो ये, ये वाला pollution of the quality of air, तो ये राइट दिया गया था Subhash Kumar versus state of Bihar 1991 के केस में। ठीक है, next question, which of the following are envisaged by the right against exploitation in the constitution of India. तो इसमें देखना है कि जो राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन है कॉन्स्टिट्यूशन में दिया गया है, तो उसके अंदर कौन कौन से राइट आते हैं। तो prohibition of traffic in human beings and forced labour, तो ये तो करेक्ट है, उसकी तो बात की गई है आर्टिकल 23 के अंदर। एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी, ये इसके अंदर नहीं आता है राइट अगेन, ये तो एबोलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी तो आर्टिकल 17 में अलग से राइट दिया गया है। Protection of the interest of minorities, ये भी नहीं आता, ये आर्टिकल 29 के अंदर दिया गया है। और prohibition of employment of children in factories and mines, ये करेक्ट है। ठीक है कि कोई भी बच्चा जो है जो फोर्टी, बिलो 14 है तो कोई भी हरासमेंट काम नहीं कर सकता है किसी भी फैक्ट्री में जाके, ये करेक्ट है इसका। तो आंसर क्या हो गया, 1 and 4। The right against exploitation given in Article 23 and 24 provide four two provisions, that is the abolition of trafficking in human beings and begar, forced labor बोलते हैं बेगार को, और ये किस में कही गई है ये बात, 23 के अंदर। And abolition of employment of children below the age of 14 years, hazardous job like factories mines, और ये किस में कहा गया है, आर्टिकल 24 में। नेक्स्ट है the provision of right to freedom of religion includes, क्या क्या आता है जो हमें फ्रीडम दिया गया है रिलीजन का, रिलीजन की जो फ्रीडम का राइट दिया गया है उसके अंदर क्या क्या आता है।
तो freedom of propagation of religion ये तो आता है। Right to wear and carry kirpan by Sikh ये भी सही है। और states right to make law for social reforms तो ये भी सही है। Right to conversion of religion of people by religious bodies ये इसके अंदर इंक्लूड नहीं होता है। कोई भी रिलीजन को कन्वर्जन नहीं कर सकता है कि इस्लाम मतलब बना कि हिंदू रिलीजन है तो उसको इस्लाम में कन्वर्ट कर दें, इस्लाम है तो उसको हिंदू में कन्वर्ट कर दें, ऐसा नहीं, ये, ये वाली फ्रीडम नहीं दी गई है। तो इसका आंसर हो गया है answer A. Next question, according to article 25 of the constitution right to freedom of religion is not subjected to, किससे रिलेटेड नहीं है ये? ह्यूमनिज्म से। Right to freedom of religion, हाँ ये ह्यूमनिज्म, बाकी पब्लिक ऑर्डर, हेल्थ, मोरालिटी, इन सब के अगर मतलब कुछ लिमिटेशंस होती हैं, जैसे आर्टिकल 25 में हमें रिलीजन का अधिकार दिया गया है, लेकिन इसके साथ साथ कुछ लिमिटेशंस भी रखी गई हैं इसके अंदर, तो वो लिमिटेशंस पूछा है इन्होंने अंदर इसमें कि अगर पब्लिक ऑर्डर की बात है, हेल्थ की बात है, मोरालिटी की बात है, तो इन पे कुछ लिमिटेशंस लगा सकते हैं। According to Article 25 of the Indian Constitution, all persons are equally entitled to freedom of conscience and the right to freely profess, practice and propagate religion. But these rights have certain limitation, ठीक है, imposed on the ground of public order, morality and health. Humanism is not limitation imposed under Article 25. ये कोई limitation नहीं है। Next है, what are the restriction in the freedom of to manage religious affairs in the article 26. Article 26 के अंदर रिलीजियस अफेयर को मैनेज करने की फ्रीडम दी गई है, तो इसमें पूछा कि कौन सी इसमें रेस्ट्रिक्शन है इसके लिए, तो पब्लिक ऑर्डर और मोरालिटी और हेल्थ, ये क्या है इसके अंदर रेस्ट्रिक्शन है। फर्स्ट, फोर्थ एंड फिफ्थ, तो किसके अंदर है फर्स्ट, फोर्थ एंड आंसर हो गया इसका डी। देखो आंसर डी है। Article 26, every religious denomination or any of its section shall have right to establish and maintain institution for religious charitable purpose. कोई भी इंस्टीट्यूशन रिलीजन से रिलेटेड तुम इस्टेब्लिश कर सकते हो और क्या कर सकते हो, रिलीजन से संबंध जो अफेयर है तुम उनको मैनेज भी कर सकते हो और तुम्हें मूवेबल और जो इमूवेबल प्रॉपर्टी है तुम उसको भी एक्वायर कर सकते हो और क्या कर सकते हो, जो तुम्हारी प्रॉपर्टी है उसको तुम एडमिनिस्टर भी कर सकते हो, मतलब लॉ के अकॉर्डिंग उसको एडमिनिस्टर कर सकते हो। तो ये सारे के सारे राइट दिए गए हैं रिलीजन से रिलेटेड आर्टिकल 26 में।
नेक्स्ट है under which article of the Indian constitution wearing of kirpan by Sikh. Sikh लोग जो है कृपान पहनते हैं, तो ये कौन से आर्टिकल में उनको इस चीज़ की फ्रीडम दी गई है? तो आर्टिकल कौन सा है? आर्टिकल 25 है, ठीक है, क्योंकि 25 में फ्रीडम ऑफ रिलीजन की बात कही गई है। Wearing and carrying of kirpan by Sikh is deemed to be include in the profession of Sikh religion by virtue of explanation 1 of the article 25. Article 25 of the Indian Constitution, freedom of conscience and free profession, practice, propagation of religion, ये सारी स्वतंत्रताएं हमें आर्टिकल 25 देता है। नेक्स्ट है article 25 of the Indian constitution refers to, क्या दी गई है? Freedom of religion. Match करना है, which one of the following is not correctly match, बताना है कि कौन सा इनमें से करेक्टली मैच नहीं है। तो आर्टिकल 23 ह्यूमन की ट्रैफिकिंग से रिलेटेड है और फोर्स लेबर से रिलेटेड है, ये तो सही है। आर्टिकल 24 बच्चों को फैक्ट्री में हजार्डस वर्क करने से रोकता है, ये भी करेक्ट है। और आर्टिकल 26 जो रिलीजियस अफेयर्स हैं उनको मैनेज करने की फ्रीडम देता है, ये भी करेक्ट है। और article 29 freedom of establishment and administration of educational institutions by minorities, ये गलत है क्योंकि ये चीज़ जो है, ये जो माइनॉरिटी से रिलेटेड जो educational इंस्टीट्यूशन है या एडमिनिस्ट्रेशन है उनसे रिलेटेड, तो ये आर्टिकल 30 में इसकी बात कही गई है, 29 में इसकी बात नहीं कही गई है। तो इसका आंसर हो गया 29। Freedom to establish and administer educational institutions by the minorities is given under article 30। Article 29 क्या बात करता है? Is related to the protection, ये माइनॉरिटीज़ के जो इंटरेस्ट है ना उनको प्रोटेक्ट करता है आर्टिकल 29, ठीक है। नेक्स्ट है which one of the following pairs is not correctly match, इनमें से देखना है कौन सी पेयर करेक्टली मैच नहीं है। तो आर्टिकल 23 ट्रैफिकिंग ऑफ ह्यूमन और फोर्सड लेबर से रिलेटेड है, ह्यूमन की खरीद फरोख्त नहीं कर सकते हो तुम या उससे ज़बरदस्ती वर्क नहीं ले सकते हो। और आर्टिकल 29 माइनॉरिटीज़ के इंटरेस्ट की बात करता है। 32 कॉन्स्टिट्यूशनल रिमेडीज़ की बात करता है जिसमें 5 रिट जारी की जाती हैं हाई कोर्ट में या सुप्रीम कोर्ट में। Right to minority to establish and administer educational institution, तो ये बात किस में की गई है? आर्टिकल 30 के अंदर, ये 31 के अंदर नहीं है। किस में है ये आर्टिकल 30, ठीक है। 31 में क्या कहा गया है डिटेल में देखते हैं। The right to minorities to establish and administer educational institution is provided under article 30, while article 31 was for compulsory acquisition of property. Property के एक्विजिशन से रिलेटेड है article 31, which has been replaced by 44th Amendment Act 1978 and now right to property is a legal right है। प्रॉपर्टी का जो राइट है वो लीगल राइट है, वो Fundamental Rights नहीं रहा है। और किस आर्टिकल में है यह? आर्टिकल 300 ए में है और पार्ट 12 है।
ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, under which of the following articles of the Indian constitution it has been provided that all minorities shall have the right to establish and administer educational institution of their choice. वे अपनी पसंद का educational इंस्टीट्यूशन एडमिनिस्टर कर सकती हैं, इस्टेब्लिश कर सकती हैं। तो ये कही गई है बात आर्टिकल थर्टी में। Next, which article of the constitution protect the right of minorities to establish and administer educational institutions of their choice? तो आर्टिकल थर्टी में। आर्टिकल नाइनटीन हमें फ्रीडम देता है, फ्रीडम का राइट देता है। ट्वेंटी सिक्स हमें रिलीजियस अफेयर को मैनेज करने की बात करता है और ट्वेंटी नाइन माइनॉरिटीज़ कम्युनिटी के इंटरेस्ट की बात करता है और आर्टिकल थर्टी वो अपनी पसंद का educational इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश कर सकते हैं। ठीक है, चलिए next question, given below are two statement, one is labelled as assertion, एक असर्शन है और दूसरा रीजन है, तो देखना है क्या करेक्ट है। Article thirty of the constitution of India does not define the term minorities. Article thirty के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन में जो टर्म माइनॉरिटीज़ है उसको डिफाइन नहीं किया गया है, तो करेक्ट है। माइनॉरिटीज़ टर्म को डिफाइन तो कहीं नहीं किया गया आर्टिकल उसमें कॉन्स्टिट्यूशन में। और रीज़न क्या है, the constitution recognise only linguistic and religious minorities, तो ये भी करेक्ट है। कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर लिंग्विस्टिक और रिलीजियस माइनॉरिटीज़ की बात कही गई है। तो आंसर हो गया है इसका, क्या आंसर हो गया, ए नहीं, आंसर बी हो गया है। मतलब स्टेटमेंट तो दोनों करेक्ट है, लेकिन रीजन इसका ये करेक्ट नहीं है। Article thirty of the Indian Constitution provide for the right of minorities to establish and administer educational institutions all minorities whether based on religion और लैंग्वेज। जो रिलीजन और लैंग्वेज की बेस्ड पे जो माइनॉरिटीज़ कम्युनिटीज़ हैं उनकी बात हो रही है, उनको आर्टिकल थर्टी राइट क्या करता है कि वो educational इंस्टीट्यूशन को इस्टेब्लिश कर सकती हैं। Shall have the right to establish and administer educational institution of their choice. According to Article 32, the shall, uh, state shall not in granting aid to educational institution discriminate against any educational institution on the ground that it is under the management of a minority, whether based on religion or language. So it is clear that minority is, is not defined in this article. Hence both the statement are correct, but R is not correct explanation of assertion. ठीक है, थर्टी वन में तो ये बात कही गई है, उनको स्पेशल प्रिविलेज मतलब स्पेशल वो दिया गया है कम्युनिटी माइनॉर माइनॉरिटी जो कम्युनिटी है उनको कि भी educational इंस्टीट्यूशन इस्टेब्लिश कर सकती हैं, बट आर्टिकल थर्टी टू में ये बात नहीं कही गई है।
नेक्स्ट है कंसीडर द फॉलोइंग स्टेटमेंट, देखना है आर्टिकल 301 is related to right to property से रिलेटेड है 301 तो नहीं है। तो right to property is a legal right but not a fundamental right, correct. अब ये लीगल राइट बन गया, Fundamental Right तो ये रहा ही है। Article 300 A was inserted in Indian Constitution by the 44th Amendment during the period of Congress government थी उस टाइम पे जब ये आर्टिकल 300 ए जो था प्रॉपर्टी से रिलेटेड ये कॉन्स्टिट्यूशन में इंसर्ट किया गया था, तो ये भी रॉन्ग है। उस टाइम तो जनता पार्टी थी, तो कौन सा करेक्ट हो गया? केवल टू, ओनली टू, ये आंसर हो गया इसका। Article 301 is related to freedom, trade, commerce and intercourse and not with the right to property. 301 किससे रिलेटेड है? ये हमें ट्रेड की, कॉमर्स की, इन सब की फ्रीडम प्रोवाइड करता है, बट प्रॉपर्टी की बात किस में हो रही है? 300 ए में हो रही है। Right to property was a fundamental right under article 19(1)(f। इसके अंदर तो राइट टू प्रॉपर्टी जो था Fundamental Right था, but forty fourth amendment act 1978 this clause has been omitted. अब ये क्लाउज क्या कर दिया गया है? ओमिट कर दिया गया है। अब जो 300 ए है इसके अंदर जो इसको है, इसको क्या बना दिया गया है? Fundamental Rights से अब ये राइट टू लीगल राइट बन गया है। राइट टू प्रॉपर्टी वाला जो राइट है ये लीगल राइट बन गया है। दिस अमेंडमेंट वाज डन, और ये कब हुआ था? जिस जनता पार्टी के ड्यूरिंग टाइम ड्यूरिंग में क्या हुआ था, ये अमेंडमेंट हुआ था। और कौन सा था ये? Forty fourth nineteen seventy eight. और अब राइट टू प्रॉपर्टी क्या बन गया है? लीगल राइट बन गया है। ओके, तो करेक्ट है स्टेटमेंट टू ओनली। नेक्स्ट है which of the following right can be enforced under article 32। 32 के अंदर क्या आता है? तो Fundamental Rights से रिलेटेड है आर्टिकल 32। Article 32 of the constitution provide constitutional remedies, जिसमें आर्टिकल 32 में बात होती है जिनकी, और किसमें है? अगेंस्ट the violation और transgression of fundamental right conferred by third. और अगर कोई तुम्हारी Fundamental Rights को वायलेट करता है तो तुम सीधे कोर्ट में जा सकते हो आर्टिकल 32 के तहत। The Supreme Court shall have the power to issue direction or order or writs, including writ like habeas corpus, mandamus, prohibition, quo warranto, certiorari. ये तुम्हें फाइव टाइप्स की ये रिट्स दी गई हैं, ये हाई कोर्ट जा ये हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट जारी करता है जब तुम उसमें, जब तुम जाते हो अपने, जब तुम्हारे क्या है Fundamental Rights जो है उनका वायलेशन होता है, और जब तुम कोर्ट में जाते हो तो कोर्ट ये फाइव रिट जारी करता है। Whenever may be appropriate for the enforcement of any of the right conferred by Part Third, that is why Supreme Court has been called as the guardian of fundamental right. इसलिए सुप्रीम कोर्ट को क्या कहा गया है? Fundamental Right का गार्जियन कहा गया है। The guardian of fundamental right कौन है गार्जियन Fundamental Right का? तो जुडिशियरी है, सुप्रीम कोर्ट है।
ठीक है, Constitution of India has assign judiciary, the Supreme Court of India and high courts the responsibility of the protection of fundamental rights. The most significant fundamental rights is the exclusive right to the constitutional remedies under article 32 और 226 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। 32 में सुप्रीम कोर्ट के पास, सुप्रीम कोर्ट के पास है ये राइट रिट जारी करने का, और 226 में हाई कोर्ट के पास है। Thus the guardian of fundamental right is judiciary. Next है which one of the following statement is not correct. इनमें से देखना कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। तो K M Munshi was one of the member of drafting committee of the constitution. जो कॉन्स्टिट्यूशन की ड्राफ्टिंग कमेटी थी उसके मेंबर थे के एम मुंशी, तो सही है, ये मेंबर थे उस टाइम पे। Constitution of India was adopted by the constituent assembly, ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने ही अडोप्ट किया था कॉन्स्टिट्यूशन, ये भी करेक्ट है। Panchayati Raj was recommended by Balwant Rai Mehta committee report 1957, तो ये भी सही है, बलवंत राय मेहता कमेटी ने इसकी रिकमेंड किया था पंचायती राज को। President of India is the guardian of fundamental right under constitution, तो ये रॉन्ग है, अभी बताया था मैंने कौन है, सुप्रीम कोर्ट है जो गार्जियन है Fundamental Rights का। तो नोट करेक्ट पूछा है कि कौन सा सही नहीं है, तो आंसर तो इसका डी हो गया है। बाकी ये मैंने लगाया कि कौन सा स्टेटमेंट रॉन्ग है। चलिए नेक्स्ट है under the Indian constitution who is the guardian of fundamental right, तो सुप्रीम कोर्ट गार्जियन है। Under the Indian constitution who amongst the following is considered to be the guardian of fundamental right, तो जुडिशियरी है या सुप्रीम कोर्ट आएगा ऑप्शन में। इसमें भी यही बात पूछी गई है कि कौन है प्रोटेक्टर Fundamental Rights का या गार्जियन कौन है कॉन्स्टिट्यूशन का, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया का, तो ये है supreme court. The Supreme Court of India is the protector of fundamental right of citizen and the guardian of the Constitution of India because through right to constitutional remedies it protect the fundamental right of citizens. Beside it interpret as well as enforce the provision of the Constitution. ठीक है, चलिए next question, which one of the following rights was described by doctor B R Ambedkar as the heart and soul of the constitution. B R Ambedkar ने किसको कहा था, हाँ, कॉन्स्टिट्यूशन का हार्ट एंड साउल किसको बताया था, तो ये बताया था right to constitutional remedies article 32 को। इन्होंने कहा था कि सुप्रीम कोर्ट का हार्ट और साउल है। तो doctor Bhimrao Ramji Ambedkar described article 32 as the heart and soul of the Indian constitution. In his words, if I was asked to name any particular article in this constitution as the most important, an article without which the constitution would be a nullity, I could not refer to any other article except this 32.
It is the very soul of the Constitution and the heart of it. It is also notable that on various occasions of the preamble of the Constitution is also recognized as the soul of the Constitution. But according to Bhimrao Ambedkar, thirty, Article 32 is the heart and soul of Constitution. जब भीमराव अंबेडकर से पूछा गया था, ये कहते कि अगर कोई मेरे से पूछे कि सबसे इम्पोर्टेंट आर्टिकल कौन सा है, तो उन्होंने कहा था कि बस मैं सब आर्टिकल्स को छोड़ के बस केवल 32 जो आर्टिकल है मैं इसको ही रिकमेंड करूँगा कि यही मोस्ट इम्पोर्टेंट आर्टिकल है और यही कॉन्स्टिट्यूशन का हार्ट और साउल है। ठीक है, नेक्स्ट है which one of the following articles was termed as the heart and soul of the constitution by Bhimrao Ambedkar? तो यह article 32। Consider the following statement. Assertion दिया है, रीज़न दिया है, देखना है कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Doctor Bhimrao Ambedkar had described article 32 of the constitution as the very soul of it. तो सही बात है, इन्होंने तो कहा था कि आर्टिकल 32 जो है साउल है। Article 32 provides an effective remedy against the violation of fundamental right. तो ये भी करेक्ट है, दोनों ही करेक्ट है। आंसर क्या हो गया? ए। असर्शन भी करेक्ट है और उसका रीज़न भी करेक्ट है। ठीक है, चलिए next question, which one of the following writ can be issued by a high court to secure the liberty of individual. तो कौन सी रिट जारी करता है हाई कोर्ट किसी इंडिविजुअल की लिबर्टी को सिक्योर करने के लिए? तो ये है हैबियस कॉर्पस। ठीक है, इंडिविजुअल की अगर फ्रीडम की बात आ रही है तो उसके लिए सुप्रीम हाई कोर्ट की बात हो रही है, हाई कोर्ट जारी करता है हैबियस कॉर्पस। और ये कौन से आर्टिकल में है? 226 में हाई कोर्ट की रिट से रिलेटेड पावर की बात की गई है। और सिक्योर करता है लिबर्टी को इंडिविजुअल की, हाई कोर्ट कौन सी रिट जारी करता है? हैबियस कॉर्पस रिट को जारी कर सकता है। और क्या करता है ये? Writ is issued by the court whose object is to secure the release of a person found to be detained illegally and secure the liberty of the individual. The Supreme Court also has the power to issue writ Article 32 of Indian Constitution for the right enumerated in Part 3 of the Constitution, Fundamental Rights, where High Court can issue writ related to legal right also. ठीक है, तो अगर इंडिविजुअल को किसी गलत तरीके से गिरफ्तार कर लिया है, किसी पर्सन को गिरफ्तार कर लिया है, तो हाई कोर्ट की मतलब उस हाई कोर्ट में जा सकते हैं उसके लिए, हाई कोर्ट उसके लिए उसको प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है और एक रिट जारी करता है हैबियस कॉर्पस। उसमें ये होता है कि अगर तुमने उसे गिरफ्तार कर लिया है तो उसे 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करो और ये प्रूव करो कि हाँ उसने ये अपराध किया है। अगर वो जो अथॉरिटी है जिसने उसको गिरफ्तार किया है ये प्रूव नहीं कर पाती है तो उसकी जो गिरफ्तारी है उसको अवैध करार दे दिया जाता है। ठीक है, तो ये बात हैबियस कॉर्पस में कही गई है। सुप्रीम कोर्ट भी हैबियस कॉर्पस जारी कर सकता है, लेकिन ये आर्टिकल 32 में कही गई बात है।
नेक्स्ट है which one of the following constitution remedies is also known as postmortem. अब इसमें से बताना है कि कौन सी जो कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़ है वो उनको पोस्टमार्टम के रूप में जाना जाता है। प्रोहिबिशन, मैंडेमस, सर्शियरी या क्यो वारंटो, तो इनमें से कोई सी भी नहीं है। आंसर देखते हैं। In the certiorari writ the Supreme Court and High Court re examine the decision given by the subordinate court. Certiorari में तो सबॉर्डिनेट जो कोर्ट होते हैं उनके डिसीजन को री एग्जामाइन करता है सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट, है ना। और through quo warranto writ court inquire the legality of a claim of a person to a public office. ये जो कोई पर्सन अपना पब्लिक ऑफिस पे क्लेम दिखाता है तो उसको कहता है कि भाई प्रूव करो तुम किस अधिकार से बैठे हो तुम इस पे। और this writ prevent the illegal assumption of a public office by an individual. Therefore both the writ have a sense of postmortem. Thus the appropriate answer for this question should be while Bihar Public Service Commission has mention option D. अच्छा, तो इन्होंने कहा है कि जो सर्सरी रिट है और जो क्यो वारंटो रिट है ये दोनों की दोनों ही क्या करती है, पोस्टमार्टम वाला काम करती हैं ये, तो इनको दोनों को ही पोस्टमार्टम रिट कहा जा सकता है। वैसे बिहार गवर्नमेंट जो है, बिहार जो कमीशन है, पीसीएस कमीशन है, उसने इसका आंसर डी माना है। बिहार गवर्नमेंट ने क्या कहा है कि क्यू वारंटो एक पोस्टमार्टम के रूप में जानी जाती है। नेक्स्ट है the writ which may be filed for protection of right to personal freedom is, तो ये है हैबियस कॉर्पस, पर्सनल फ्रीडम्स को प्रोटेक्ट करती है ये। Word habeas corpus literally means to bring the body before court. By this writ the court secure the body of a person who has been imprisoned or detained to be brought before the court to obtain knowledge of reason or grounds for such detention and to be justice. This writ secures the right to of liberty, personal liberty. ठीक है, और गिरफ्तार जिसको किया उसको ये जानना भी ज़रूरी है, ये भी बताना ज़रूरी है कि तुम्हें इस आधार पर गिरफ्तार किया है, तुमने ये अपराध किया है। नेक्स्ट है मैच करना है आर्टिकल्स को, दिए गए हैं आर्टिकल और मैच करना है कि कौन से आर्टिकल में क्या बात कही गई है। आंसर देखते हैं डिटेल में। वैसे इसका आंसर क्या है, ए है। आंसर डिटेल में देखते हैं इसका। आर्टिकल 62 क्या बात करता है कि किसी भी पर्सन के साथ डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा, किसके बेस पे, रेस के, रिलीजन के और कास्ट के बेस पे। पब्लिक अपॉइंटमेंट जो है उनमें उनमें डिस्क्रिमिनेशन नहीं किया जाएगा। 29(2 किसकी बात करता है, no person shall be denied admission, किसी भी पर्सन को एडमिशन देने से मना नहीं किया जाएगा educational इंस्टीट्यूशन में जो गवर्नमेंट स्टेट के द्वारा मेंटेन किए गए हैं, और receiving state aid on the ground of religion, race, caste, language और एनी ऑफ देम।
इनमें से किसी के भी आधार पे किसी भी इंस्टीट्यूशन इंस्टीट्यूशन में एडमिशन लेने से मना नहीं किया जा सकता है किसी भी पर्सन को। आर्टिकल थर्टी वन क्या कहता है? All minorities whether based on religion or language shall have right to establish and administer educational institution of their choice. तो अपनी मर्जी के educational इंस्टीट्यूशन को एडमिनिस्टर कर सकती हैं माइनॉरिटीज़ और इस्टेब्लिश कर सकती हैं जो रिलीजन और लैंग्वेज के बेस पे आधारित जो माइनॉरिटीज़ हैं उनकी बात हो रही है आर्टिकल थर्टी वन थर्टी वन में। और थर्टी वन का वन क्लाउज में किसकी बात हो रही है? No person shall be deprived of his property save by the authority of law. जो ला के द्वारा, ला जो अथॉरिटी ऑफ लॉ जो है उसके द्वारा जो प्रॉपर्टी सेव की गई है तो उसको तो उसको उसकी प्रॉपर्टी से डिप्राइव नहीं किया जा सकता उस पर्सन को, जो हमारे कानून के द्वारा भी उसको प्रोवाइड की गई है। ठीक है, तो इसकी बात की गई है आर्टिकल थर्टी वन के वन क्लाउज में। नेक्स्ट है match list one with list second. Match करना है कौन सा, कौन सी, कौन सा स्टेटमेंट कौन से केस में कहा गया है, ये बात करनी है। तो मिनर्वा, जो मिनर्वा मिल्स केस था तो इसमें किसकी बात हुई थी? इसमें तो हुई थी डॉक्ट्रिन ऑफ बेसिक स्ट्रक्चर की बात। और आर्टिकल ट्वेंटी थ्री किससे रिलेटेड था? तो ये prohibition of trafficking in human beings, human beings की ट्रैफिकिंग को प्रोहिबिट करता है आर्टिकल ट्वेंटी थ्री। और forty fourth amendment of constitution ये किसकी बात करता है? फंडामेंटल ड्यूटीज़ की बात करता है। और Kesavananda Bharati case, parliament can amend fundamental rights, ये कहता है कि पार्लियामेंट फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकती है। तो आंसर हो गया इसका कौन सा? ये आंसर हो गया इसका। ठीक है, चलिए next question, match list one with list second, match करना है और देखते हैं अबोलिशन ऑफ टाइटल्स कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल एटीन में है ये। और freedom to manage religious affairs, तो ये आर्टिकल ट्वेंटी सिक्स में है, रिलीजियस अफेयर्स को मैनेज करने की बात फ्रीडम दी गई है उसमें। और protection of language of minorities ये किसके अंदर है? आर्टिकल ट्वेंटी नाइन में है। और right to education article twenty one E में है। ठीक है, next question, consider the following statement in respect of Bharat Ratna और पद्म अवार्ड्स। इनकी आ, देखना है, इनकी रेस्पेक्ट में स्टेटमेंट को देखना है कौन सा करेक्ट, इसमें पूछा कि कौन सा करेक्ट नहीं, इनमें से करेक्ट नहीं, जो रॉन्ग है वो छांटना है। तो Bharat Ratna and Padma award are titles under article eighty one, इसके अंतर्गत दिए गए टाइटल्स हैं भारत रत्न और पद्म अवार्ड, तो ये तो रॉन्ग है, ये इसके अंतर्गत नहीं दिए गए हैं। जब भारतीय कोई इंडियंस सिटीजन जो है अच्छा काम करता है तो उसको दिया जाता है ये।
Padma award which were instituted in the year 1954 were suspended only once. और ये 54 में तो स्टार्ट किए गए थे लेकिन इनको सस्पेंड नहीं किया गया अब तक एक बार भी। हाँ ये है कि थोड़ा डिले हो गए हैं तो ये भी रॉन्ग है। The number of Bharat Ratna award is restricted to a maximum of five in a particular year. तो फाइव नहीं है ये, ये कितने हैं, थ्री हैं। थ्री से ज़्यादा जो भारत रत्न अवार्ड हैं वो एक साल के अंदर नहीं दिए जा सकते हैं। तो आंसर हो गया इसका वन टू थ्री, तीनों ही रॉन्ग हैं। ठीक है, तो करेक्ट आंसर क्या है, the conferment of title of Bharat Ratna, Padma Vibhushan, Padma Shri E T C are said to be not prohibited under Article 18 as they merely denote state recognition of good work by citizens in the various field of activity. जब अलग-अलग फील्ड में जो सिटीजन्स हैं वो गुड मतलब अच्छा वर्क करते हैं जिससे स्टेट को रोकने मतलब बढ़िया काम करते हैं, तो उसमें हम उनको ये अवार्ड जो हैं, ये टाइटल्स जो हैं ये प्रोवाइड करते हैं। बट ये आर्टिकल 18 के अंदर नहीं आते हैं। Padma awards which were instituted in the 1954 में इंस्टीट्यूट हुए थे ये, announce every year on the occasion of Republic Day. Republic Day के ओकेशन पे ये हर साल अनाउंस किए जाते हैं। For brief interruption during the years 1978, 1979, 1993 to 1997 तक थोड़ा मतलब इंटरप्शन रहा है, ऐसा नहीं है कि सस्पेंड कर दिए। Bharat Ratna is the highest civilian award है Bharat Ratna of the country. It is awarded in recognition of exceptional service performance of the highest order in any field of human endeavour. किसी फील्ड में जो मतलब एक बढ़िया परफॉर्मेंस करता है कोई, जब सबसे ज़्यादा हाईएस्ट, समझ गए ना, एक रिकॉग्निशन, कोई recognition of exceptional service performance of the highest order, मतलब बहुत ही हाई लेवल पे जाके जो परफॉर्मेंस होता है, एकदम अनोखा परफॉर्मेंस कोई करता है या पहली बार कोई परफॉर्मेंस होता है बेस्ट एकदम, तो उसके लिए ये दिया जाता है। It is treated on a different footing from Padma award. The recommendation for Bharat Ratna are made by the Prime Minister to be the President of India. ये प्राइम मिनिस्टर इसको रिकमेंड करता है, रिकमेंडेशन के लिए भेजता है प्रेसिडेंट की, इंडिया के प्रेसिडेंट की परमिशन से, मतलब प्रेसिडेंट के लिए। For formal recommendation for Bharat Ratna are necessary. The number of Bharat Ratna award is restricted to a maximum of 3 in a particular year. Next है the scope of the article 21 of the constitution was expanded to include right to education because of the decision of Supreme Court in case. तो कौन सा केस था जिसमें जो आर्टिकल 21 है उसको एक्सपेंड कर दिया गया है राइट टू एजुकेशन तक? तो ये था उन्नी कृष्णन वर्सेज आंध्र प्रदेश, ये केस था जिसमें 21 में राइट टू एजुकेशन को भी इंक्लूड कर दिया गया है।
Unnikrishnan versus Andhra Pradesh case, constitutional challenge querying whether the right to life in Article 21 of Constitution of India guarantee a fundamental right to education to citizen of India. Role of economic resources in limiting right to education, interplay between directive principles and state policy in the constitution and fundamental rights, whether the right to education include adult professional education. ठीक है, नेक्स्ट है by which of the following case parliament got the right to amend fundamental right. तो कौन से केस में दिया गया है कि फंडामेंटल को वो पार्लियामेंट को फंडामेंटल राइट को अमेंड करने का अधिकार है, तो किस केस में कही गई है ये बात? ये कही गई है Kesavananda Bharati case. The first time the Supreme Court held the fundamental right are amendable was in case of Shankari Prasad का केस आया था 1951 में, सज्जन सिंह वर्सेस राजस्थान स्टेट का केस था 1965 और गोलकनाथ केस था 1967 का। तो इन तीनों केस में तो ये कहा गया था कि फंडामेंटल राइट को अमेंड नहीं कर सकते हैं। ठीक है, बाद में जो ये आया था केशवानंद भारती केस 1973, एक सेकेंड, अच्छा इन तीनों का जो केस था शंकरी प्रसाद का और सज्जन सिंह का और जो हाँ इन दोनों का जो केस था इसमें तो ये कहा गया था कि फंडामेंटल राइट को अमेंड कर सकते हैं। ठीक है, बाद में जो एक गोलकनाथ केस आया था 1967 में और इसमें सुप्रीम कोर्ट ने ये कहा था कि फंडामेंटल राइट को अमेंड नहीं कर सकते हैं। ठीक है, लेकिन फिर आया केशवानंद भारती केस 1973 में और सुप्रीम कोर्ट ने फिर दोबारा से ये बात कही कि पार्लियामेंट को फंडामेंटल राइट को अमेंड करने का अधिकार है, पावर है उसके पास, लेकिन अनलिमिटेड पावर नहीं है। ठीक है, और it may amend fundamental right but not in such a way as to destroy the basic structure of constitution. इसमें कॉन्स्टिट्यूशन के बेसिक स्ट्रक्चर की बात कही गई कि पार्लियामेंट अमेंड कर सकती है Fundamental Rights को, लेकिन वो कॉन्स्टिट्यूशन के जो बेसिक स्ट्रक्चर है उनको उनको चेंज नहीं कर सकती है, उनके अंदर कुछ भी अमेंड नहीं कर सकती है। This case outline the power of the parliament to amend the fundamental rights without destroying the basic structure of the constitution. Next है select the correct chronological order of the following judgment dealing with fundamental rights. तो बताना है इसमें फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड, तो आंसर है इसका क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में लगाना है ना। हाँ, सबसे पहले कौन सा केस आया, फिर कौन सा केस आया फंडामेंटल राइट्स से रिलेटेड। तो आंसर देखते हैं इसका। Gopalan versus state of Madras case था 1950 में आया था ये, और Golaknath versus state of Punjab case 1967 में आया था।
Kesavananda Bharati versus state of Kerala, ये केस आया था 1973 में। मोस्ट इम्पोर्टेंट केस है क्योंकि बार बार पूछा जा रहा है और अभी लास्ट ईयर ये क्या था, करंट में भी रहा था। Minerva Mills versus Union of India, ये आया था 1980 में। तो इनके डे, इनका ईयर मोस्ट इम्पोर्टेंट है और मैच करने के लिए आता ही है ये। Next question, the Supreme Court of India has propounded the doctrine of basic structure of the constitution in which of the following case. तो ये किसमें बात हुई थी कॉन्स्टिट्यूशन की बेसिक स्ट्रक्चर की डॉक्ट्रिन की? तो ये हुई थी Kesavananda Bharati versus Kerala state. The doctrine of basic structure of the constitution owes its evolution in the ratio of majority judgment of the Supreme Court in landmark case Kesavananda Bharati versus Kerala 1973, which was approved by Minerva Mills versus Union of India 1980. ठीक है, नेक्स्ट है which one of the following case outline the basic structure doctrine of the Indian constitution. तो किस केस की बात है ये? Kesavananda Bharati case 1973। Right to property is a कैसा राइट है ये? ये एक लीगल राइट है। ओके, नेक्स्ट है read the following statement and choose the correct option. Right to property was deleted from the list of fundamental right by forty fourth amendment act 1978। तो करेक्ट है, इसके द्वारा डिलीट कर दिया गया था राइट टू प्रॉपर्टी। और right to property was made a legal right बना दिया था अंडर आर्टिकल थ्री ए में और पार्ट ट्वेल्व में। तो ये भी दोनों करेक्ट हैं। आंसर क्या है? State one and state second both are true, दोनों ही स्टेटमेंट करेक्ट है। नेक्स्ट है which of the following amendment act of the constitution deleted the right to property. किसमें, कौन से अमेंडमेंट एक्ट में डिलीट कर दिया था? अभी बताया है forty fourth amendment act 1978। By which of the following right to property has been omitted. तो फोर्टी फोर्थ अमेंडमेंट एक्ट था, ओमिट कर दिया था। बार बार क्वेश्चन रिपीट हो रहा है, क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। When was the fundamental right to property abolish? कब एबोलिश हो गया था? 1978, forty fourth constitution. By which amendment the right to property was abolished? 44th. The 44th Amendment of the Constitution of India removed the following right from the category of fundamental. तो कौन सा था ये? प्रॉपर्टी का राइट हटा दिया था इसने। At present right to property under the Constitution of India is a, तो कैसा राइट बन गया अभी? लीगल राइट बन गया है। What is the position of the right to property in India? India में क्या राइट है अब इसका? लीगल राइट है। इसकी पोजीशन क्या है? लीगल राइट है। अब ये Fundamental Rights से ख़त्म हो गया है। Right to property according to the constitution of India is a legal right. देखो कितना मतलब कितना क्वेश्चन बार बार रिपीट हो रहा है। पहले पूछ रहे हैं कि कौन से अमेंडमेंट एक्ट से हटाया है, फिर पूछ रहे हैं कि वो अमेंडमेंट एक्ट का नाम दे दिया, पूछ रहे हैं कि कौन सा राइट हटाया है, फिर पूछ रहे हैं कि इसको कौन सा राइट बना दिया है। तो कितनी टाइप से क्वेश्चंस बार बार रिपीट हो रहा है।
The right to property was deleted from the list of fundamental right guaranteed to the citizen of India, तो ये था forty fourth amendment. Next, which one of the following is not a fundamental right? बताओ, right to property fundamental right नहीं है, ये कैसा हो गया? लीगल राइट बन गया है। Which one of the following is not among the sixth fundamental right provided by the Constitution of India? तो राइट टू प्रॉपर्टी। बाकी राइट टू इक्वालिटी और right against exploitation, right to freedom of religion, ये सब क्या है? हमारे Fundamental Rights है। Which one of the following is not a fundamental right? बताओ इसमें से। तो राइट टू प्रॉपर्टी ये कैसा है? लीगल राइट है। Which one of the following is not a fundamental right? तो इसमें से कौन सा नहीं है? Right to property. Indian constitution does not grant which of the following rights? तो बताओ, राइट टू इक्वल शेल्टर। बाकी जो राइट टू इक्वालिटी है, फ्रीडम ऑफ रिलीजन है, राइट टू लिबर्टी है, ये हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें ग्रांट किए हैं, और राइट टू इक्वल शेल्टर ये प्रोवाइड नहीं किया है। ठीक है, नेक्स्ट है right to equality is granted by article five in the Indian constitution. These are कौन से कौन से आर्टिकल में है? आर्टिकल फोर्टीन टू एटीन तक। कौन सा राइट है? Right to equality. Which of the following is not a fundamental right granted by the Indian constitution of the citizen? कौन सा Fundamental Rights नहीं दिया गया है? Right to information. बाकी right to settle in any part of the country, country के किसी भी पार्ट में जाके सेटल हो जाओ, जेंडर इक्वालिटी का भी राइट है और राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन भी है, लेकिन इंफॉर्मेशन का राइट हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ने हमें नहीं दिया है। According to decision of Supreme Court the right to information lies in right to freedom of speech, इसमें ही आता है ये, and expression under article nineteen one A of the Constitution of India, although it is not mention in the Constitution of India. India के कॉन्स्टिट्यूशन में मेंशन नहीं है। Which one of the following right is available to all persons under the Indian constitution? तो कौन सा राइट सबके लिए है? यह है right to equal protection of the law. Equality before the law और equal protection of the law is guaranteed by the article fourteen में बात की जाती है इसकी, which is given to all person under the Indian constitution, but the right against discrimination ये है आर्टिकल फिफ्टीन सिक्सटीन में, और right to freedom of speech और एक्सप्रेशन ये है नाइनटीन वन ए में, और कल्चरल और educational राइट दिया गया है आर्टिकल ट्वेंटी नाइन थर्टी में। ये केवल इंडिया के सिटीजन के लिए है, बाकी जो आर्टिकल फोर्टीन है वो सबके लिए, इंडिया के सिटीजन्स के लिए भी है, फॉरेनर्स के लिए भी है। ठीक है, नेक्स्ट है choose the fundamental right available to Indian citizens. ये बताना है कि कौन सा इनमें से इंडियन सिटीजन्स के लिए है और एलियंस के लिए नहीं है। तो बताओ इसमें आंसर है one and third, freedom of speech and expression ये केवल सिटीजन्स को दिया गया है इंडिया के, और राइट टू माइनॉरिटीज़ ये भी इंडियन सिटीजन्स को मिला हुआ है। बाकी जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है और protection of life and liberty है तो ये एलियंस को भी दिया गया है। नेक्स्ट है British citizen staying in India can not claim right to, कौन से राइट का क्लेम नहीं कर सकते हैं ये? Freedom of trade and profession का, इसके लिए क्लेम नहीं कर सकते हैं। बाकी जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है इसके लिए भी क्लेम कर सकते हैं, protection of life and personal liberty की भी बात कर सकते हैं और फ्रीडम ऑफ रिलीजन ये भी इनको प्रोवाइड है। British citizen staying in India can not claim right to freedom of trade and profession because the right which has been provided under nineteen one G is only to the citizen of India. ये इंडिया के सिटीजन्स को दिया गया है ट्रेड और प्रोफेशन का राइट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है which of the following has been recognised as a fundamental right by the Supreme Court of India. तो कौन सा है ये? इसमें राइट टू ट्रेवल अब्रॉड ये भी है और right to equal pay for equal work ये भी है। तो आंसर हो गया इसका, और ये भी है राइट टू शेल्टर भी। आंसर हो गया वन टू थ्री, तीनों ही है। In the case of Chameli Singh versus state of UP 1995, the Supreme Court has held the right to livelihood. जो चमेली केस था, चमेली सिंह का, ये वर्सेज स्टेट ऑफ यूपी है, इस केस के द्वारा राइट टू लिवलीहुड का भी सुप्रीम कोर्ट ने क्या दिया था, अधिकार दिया था। Under article 21 also include right to shelter भी अंडर आर्टिकल 21 में आता है। It was further stated that the right to shelter does not mean a mere right to a roof over one's head but the right to all infrastructure necessary to enable a person to live. इन्होंने कहा कि शेल्टर का मतलब ये नहीं कि बस केवल छत छत दे दो उसको, उसको जितने भी उसको बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर हैं वे भी प्रोवाइड कराने हैं। The Supreme Court in the case of Satwant Singh versus Union of India held that right to travel abroad is a fundamental right. ये किस केस में कहा गया है कि विदेश में यात्रा करना एक Fundamental Right है? ये कहा गया है Satwant Singh versus India Union of India के केस में। In a landmark case of Randhir Singh versus Union of India, the Supreme Court held that constructing Article 14 and 16 in the light of the preamble and Article 39D, we are of the view that principle equal pay for equal work is deductible from those article and may be properly applied to cases of unequal scales of pay based of no classification or irrational classification through these drawing the different scales of pay do identical work under the same employer. ये बात कही गई कि अगर आर्टिकल 39 की बात होती है जो इक्वल वर्क के लिए इक्वल पे की बात करता है, तो इसको अगर लागू करना है तो सुप्रीम कोर्ट जो है वो आर्टिकल 14 और 16 को क्या कर सकता है, डिडक्ट कर सकता है, कटौती कर सकता है उनके अंदर। ठीक है, नेक्स्ट है the Supreme Court was held has held the hoisting the national flag atop the private buildings is a fundamental right of every citizen under. तो प्राइवेट बिल्डिंग पे भी नेशनल फ्लैग को होइस्ट कर सकते हैं, तो ये हमारा Fundamental Right है। तो किसमें कहा गया है ये? आर्टिकल 21 ए क्लाउज की बात है कि इसमें ही हमें राइट दिया गया है कि हम प्राइवेट बिल्डिंग्स पे भी फ्लैग को होइस्ट कर सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है which article of the constitution of India safeguards one's right to marry the persons of one's choice. अपनी पसंद के पर्सन से हम मैरी शादी कर सकते हैं, तो ये राइट हमें कौन से आर्टिकल में दिया गया है? आर्टिकल 21। और ये केस था Lata Singh versus state of UP 2006 का केस था, और इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये राइट प्रोवाइड किया था। कौन सा? Waived the right to marry, ठीक है, मैरी का अधिकार कि अपनी पसंद के व्यक्ति से हम शादी कर सकते हैं। As a component of right to life under article 21 of Indian constitution, कि ये जो है राइट टू मैरी जो है ये एक राइट टू लाइफ का ही कंपोनेंट है। In Hadia marriage case Supreme Court also said the right to convert and choose partner is implicit under article 21 of the constitution. ये हमारे आर्टिकल 21 में हमें अधिकार दिया गया है कि हम अपने पार्टनर को चूज कर सकते हैं। Consider the following statement, no one can be compelled to sing the anthem. National anthem को गाने के लिए किसी को भी कंपेल नहीं किया जा सकता है। Since it will be violation to the right of freedom of speech and expression. तो इन्होंने कहा है कि मतलब बाध्य नहीं कर सकते नेशनल एंथम को गाने के लिए। क्यों? क्योंकि ये जो है ये जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है और एक्सप्रेशन है कि इसका वायलेशन करेगा ये, और it will be violation of the right to freedom of conscience and practice and propagation of religion, और कि इस राइट का, इस राइट को क्या करेगा, वायलेट करेगा। या there is no legal provision obliging anyone to sing the national anthem, या ये बात है कि किसी को भी नेशनल एंथम को सिंग करने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। तो क्या है, तीनों ही करेक्ट हैं, 1 2 एंड 3 तीनों ही करेक्ट हैं। Supreme Court overruled the decision of High Court pronounced in the case of Bijoy M Emmanuel versus State of Kerala. The court held that the expelling the children based on their conscientiously held religious faith violated the Constitution of India as enshrined in Article 91A and 25(1). The court said that no provision of law oblige anyone to sing the national anthem. Next है which of the following fundamental right is not available to foreign. Foreign को कौन सा Fundamental Right नहीं दिया गया है? तो ये नहीं दिया गया है फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन का। बाकी liberty, freedom of life liberty का दिया गया है, इक्वालिटी बिफोर लॉ भी दिया गया है और राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन भी मिला हुआ है।
ठीक है। Under the Constitution, there are various fundamental rights which have been given to both citizens and non-citizens equally. These are equality before law, Article 14 में है, protection in respect of conviction for offence Article 20 में है कि अगर गिरफ्तार कर लिया है तो तुम अपने प्रोटेक्शन के लिए तुम्हें अधिकार दिए गए हैं। और protection of life and liberty article 21 में दिया गया है। Right to education article 21 A में है और right against exploitation article 23, 24 में है। Right to freedom of religion article 25, 26, 27 और 28 में है। Where is the provision related to article 91 E freedom of speech और एक्सप्रेशन की बात करता है और ये केवल इंडिया के सिटीजन्स को ही अवेलेबल है, फॉरेनर्स को ये राइट नहीं दिया गया है। Which one of the articles of the Constitution of India is related to equality before law? कौन सा आर्टिकल रिलेटेड है? Article 14। Which of the following rights are not available to all persons in India? बताना है कि कौन से राइट्स जो हैं वो सभी को प्रोवाइड नहीं किए गए हैं इंडिया के अंदर। तो आंसर है इसका right against discrimination, freedom to move freely throughout the India country और राइट टू कंटेस्ट इलेक्शन। ये तीनों जो राइट हैं ये सबको नहीं दिए गए हैं, ये केवल जो इंडिया के सिटीजन्स हैं उनको ही दिए गए हैं, इंडियंस को दिए गए हैं। ठीक है, बाकी ये जो इक्वालिटी बिफोर लॉ है ये फॉरेनर्स को दिया गया है। नेक्स्ट है which of the following right conferred by the Constitution of India is also available to non citizens. कौन सा राइट नॉन सिटीजन्स को भी दिया गया है? तो राइट टू कॉन्स्टिट्यूशनल रेमेडीज़। बाकी जो फ्रीडम ऑफ स्पीच है और इंडिया में कहीं भी आप सेटल हो सकते हैं, मूव कर सकते हैं और प्रॉपर्टी एक्वायर कर सकते हैं, ये केवल इंडिया के सिटीजन्स को दिया गया है। नेक्स्ट है which of the following article या articles read with the word socialist used in the preamble of the Indian Constitution enabled the Supreme Court to deduce a fundamental right to equal pay for equal work. ठीक है, अगर सुप्रीम कोर्ट को ये fundamental right equal pay for equal work ये आर्टिकल लगाना है तो, तो ये इन्होंने कहा कि तो कौन से आर्टिकल्स में क्या हो सकता है, वो आर्टिकल्स को डिड्यूस कर सकता है सुप्रीम कोर्ट। तो आर्टिकल 14 और 16 को डिड्यूस कर सकता है। In the landmark case of Randhir Singh versus Union of India, the Supreme Court held that constructing Article 14 and 16 in the light of the preamble and Article 39 D, we are of the view that the principle equal pay for equal work, ये बात होती है आर्टिकल 39 में, is deductible from those article and may be properly applied to case of unequal scale to pay based on, on no class, classification or irrational classification. Through these drawing the different scales of pay do identical work under the same employer. ठीक है, अगर आर्टिकल 39, हम्म, की बात होती है equal pay for equal work, तो इसमें सुप्रीम कोर्ट को आर्टिकल 14 और 16 को कम करने की पावर है। Which of the following enable the Supreme Court of India to deduce a fundamental right to equal pay for equal work? तो आर्टिकल 14 और आर्टिकल 16 दोनों की बात होती है। ये भी और तीसरा है the word socialist used in the preamble of the constitution, तीनों ही करेक्ट हैं। ठीक है, आर्टिकल आंसर क्या हो गया है? डी इसका, समझ गए, ऑल आर करेक्ट, सभी करेक्ट हैं। The word socialist in the preamble, Article 14 and 16 and 39D together with the preamble enabled the court to deduce the right to equal pay for equal work as a fundamental right. Next है, which of the following articles of the Indian Constitution guarantee the equality of opportunity of all citizens of India in matters of relating to public employment? तो कौन सा आर्टिकल बात करता है इसकी? आर्टिकल 61 और 62। आर्टिकल 61, 62 इक्वल अपॉर्चुनिटी की बात करते हैं ऑल सिटीजन्स के लिए जो कि एम्प्लॉयमेंट से रिलेटेड है या किसी भी ऑफिस में अपॉइंटमेंट से रिलेटेड है। नेक्स्ट है the provision of reservation of OBC is made in the constitution under which article? कौन से आर्टिकल में बनाए गए हैं ओबीसी के रिजर्वेशन से रिलेटेड प्रोविजन? तो ये दिए गए हैं आर्टिकल 15 के फोर्थ में और 16 के फोर्थ में। ठीक है, Article 15 fourth empowers the state to make special provision for the advancement of socially and educationally backward class और for the scheduled caste and scheduled tribes. और similarly article 16 fourth empower the state of making provision for the reservation in appointment of post और in favour of backward class citizens. ठीक है, तो दोनों आर्टिकल इसकी बात करते हैं। नेक्स्ट है the constitution of India recognise, तो क्या है ये रिलीजियस और लिंग्विस्टिक माइनॉरिटीज़ को रिकॉग्नाइज करता है। ठीक है, the constitution of India recognise both religious and linguistic minorities. According to article 29, citizen residing in the territory of India having a distinct language, script और culture of its own shall have right to conserve the same. सबको राइट है, जिनकी अलग भाषाएँ हैं, अलग स्क्रिप्ट है, अलग कल्चर है, तो सब उनको अपने अपनी अलग अलग भाषाओं को, कल्चर को, इनको कंजर्व कर सकते हैं, सबको ये राइट है। और article 30 provide minorities to right establish and administer educational institution whether based on religion और लैंग्वेज।
Right to education to all childrens between between the age group of six to fourteen years is a, तो क्या है ये एक Fundamental Right है। सिक्स सिक्स से लेके फोर्टीन ईयर्स तक के बीच को जो है, बीच के बच्चों को जो राइट टू एजुकेशन दिया गया है, तो ये एक हमारा Fundamental Right है। कॉन्स्टिट्यूशन एट्टी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट दो हज़ार दो, इसका ध्यान रखना है अमेंडमेंट एक्ट का। Inserted article twenty one A in the constitution of India to provide free and compulsory education to all children in the age group of six to fourteen years. ठीक है, जो ये सिक्स से लेके फोर्टीन ईयर्स तक के बच्चे हैं उनको ये कंपलसरी और फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करता है आर्टिकल ट्वेंटी वन ए। और कौन सी अमेंडमेंट एक्ट की बात है, ये एट्टी सिक्स अमेंडमेंट एक्ट हुआ था दो हज़ार दो में। ठीक है, as a fundamental right in such a manner as the state may by law determine the right of children to free and compulsory education act दो हज़ार नौ represent the legislation envisaged Article 21A. The RTE Act came into effect on एक अप्रैल 2010 से ये इफेक्ट में आया था। नेक्स्ट है, when was the right to education added through the amendment of the constitution of India? कब आया था ये? एक अप्रैल 2010 से इफेक्ट में आया था। नेक्स्ट है, which of the following is a human right as well as fundamental right under the constitution of India? तो ये है राइट टू एजुकेशन, ये ह्यूमन राइट भी है और एक Fundamental Right भी है। असर्शन और रीजन देखना है। The state shall provide free and compulsory education to all children of the age group six to fourteen years, तो यस करेक्ट है। In a democratic society right to education is indispensable in the interpretation of the right to development as a human right, तो ये भी करेक्ट है। राइट जो एजुकेशन है वो तो कंपलसरी है। अगर एक ह्यूमन राइट के डेवलपमेंट से देखें, अगर एक ह्यूमन का डेवलपमेंट करना है तो उसको एजुकेशन प्रोवाइड करना बहुत ज़रूरी है, तो दोनों ही करेक्ट हैं और रीज़न भी करेक्ट है। Article two two twenty one A of the Indian Constitution, state shall provide free and compulsory education to all children of the age of six to fourteen years. The assertion is true. Education is a fundamental human right and is indispensable in the interpretation of right to developments as a human right, as it promotes individual freedom को प्रमोट करता है और चिल्ड्रंस को एम्पावरमेंट देता है। नेक्स्ट है, which one of the following rights can not be suspended और restricted even during national emergency? कौन से राइट को सस्पेंड नहीं किया जा सकता इमरजेंसी के दौरान? तो यह है राइट टू लाइफ और पर्सनल लिबर्टी।
है ना। कौन सा आंसर है? Right to life and personal liberty, B answer हो गया इसका। After the forty fourth constitutional amendment act 1978, fundamental right of life and liberty can not be suspend even during national emergency if the national emergency is declared on the ground of war और एक्सटर्नल एग्रेशन। अगर वार और एक्सटर्नल एग्रेशन के आधार पर इमरजेंसी डिक्लेयर की गई है। The fundamental right under article 19 is automatically suspend. जो 19 आर्टिकल है वो ऑटोमेटिकली सस्पेंड हो जाता है। It can not be suspended on the ground of armed rebellion. और ये अगर आर्म्ड रिबेलियन की बात है तब ये सस्पेंड नहीं होता है, ये भी ध्यान रखना है कंडीशन क्या है दोनों पे। The word Hindu in article 25 of the constitution of India does not include, कौन नहीं इंक्लूड होते हैं हिंदू में? तो यह है पारसी। बाकी बुद्धिस्ट, जैन, सिख ये सब आर्टिकल 25 के अंदर हिंदू में कन्वर्ट है, मतलब इंक्लूड है। According to article 25, Hindu shall be constructed as including person professing the Sikh, Jain, Buddhist religion, but they do not include Parsi, नहीं होते include. In India if a religious sect या community is given the status of a national minorities, what special advantage is it entitled to? अगर किसी को नेशनल माइनॉरिटी का दर्जा दिया गया है इंडिया के अंदर किसी कम्युनिटी को, तो उसको क्या स्पेशल एडवांटेज मिलती हैं? तो it can establish and administer exclusive educational institution, correct है। The president of India automatically nominates a representative of the community of Lok Sabha, ये भी करेक्ट है। उस कम्युनिटी का एक रिप्रेजेंटेटिव लोकसभा में क्या होता है, नॉमिनेट होता है। और it can derive benefit from the P M's 15 point programme, और पीएम का जो 15 पॉइंट प्रोग्राम है उसके अको-, उसके अनुसार उसको बेनिफिट भी मिलता है, तो ये भी करेक्ट है। तो 1 एंड 3 करेक्ट है। अच्छा, 1 एंड 3 करेक्ट है, दूसरा करेक्ट नहीं है, सॉरी सॉरी फॉर दिस। केवल फर्स्ट और थर्ड करेक्ट है, ठीक है, सेकंड करेक्ट नहीं है, सेकंड रॉन्ग है। लोकसभा जो है उस कम्युनिटी के, उस कम्युनिटी के रिप्रेजेंटेटिव को नॉमिनेट नहीं कर सकती है, ठीक है। No special representation, representation for minorities is given under the constitution. This statement two is wrong while other two statement are correct. Next है, an accused of any offence can not be compelled to be a witness against himself, which article of Indian constitution provide for this? तो यह है आर्टिकल 23। किसी को भी अपने, अपने लिए मतलब अपने खिलाफ गवाही देने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता है। तो ये, ये कौन सा, कौन देता है, कौन सा आर्टिकल में कही गई ये बात? आर्टिकल 22, 23 में। Article 20 has provided a safeguard of the persons accused of crime, जिसको जो क्राइम कर दिया है जिसने, तो उसको ये सेफ गार्ड प्रोवाइड करता है। Article 23 of constitution says that no person accused of any offence shall be compelled to give witness. जिसने ऑफेंस किया है उसको अपने खिलाफ विटनेस देने के लिए बाध्य नहीं कर सकते हो आप।
This is based on legal presumption that the accused is innocent till his guilt is proved. और जब तक उसका अपराध जो है वो प्रूव नहीं हो जाता है तब तक जो पर्सन है वो वो इनोसेंट है। It is the duty of prosecutor to establish his guilt. और प्रोसिक्यूटर की ड्यूटी होती है कि उसके अपराध को सिद्ध करें। Which article of constitution provide protection to the accused regarding conviction from double bar and self in incrimination? तो ये है आर्टिकल ट्वेंटी कि एक बार मतलब अगर तुमने एक बार अपराध किया है तो तुम्हें केवल एक बार ही उसकी सज़ा हो सकती है, उस अपराध के लिए तुम्हें बार बार सज़ा नहीं हो सकती या दो बार सज़ा नहीं हो सकती है। Article 22 says no person shall be prosecuted and punished for the same offence more than once, while Article 23 describe that no person accused of any offence should be compelled to be a witness against himself. ठीक है, दोनों क्लाउज का भी ध्यान रखना है। ट्वेंटी का थ्री बात कर रहा था कि अपने अगेंस्ट वो विटनेस नहीं दे सकता है, और ट्वेंटी का जो टू क्लाउज है उसमें बात हो रही है किसकी, कि उसको एक बार से ज़्यादा, एक मतलब अगर उसने एक क्राइम करा है तो उस क्राइम के लिए उसे एक बार से ज़्यादा पनिशमेंट नहीं दिया जा सकता है। नेक्स्ट है no person shall be prosecuted and punished for the same offence more than once under which article the above preservation of conviction for crime is given. तो कौन सा आर्टिकल बात करता है? आर्टिकल ट्वेंटी, और ट्वेंटी का भी टू पार्ट इसकी बात करता है। इसे डिटेल देखते हैं। Article 22 of Constitution of India says that no person shall be prosecuted and punished for the same offence more than once. This is called doctrine of double jeopardy. इसको डॉक्ट्रिन ऑफ डबल जियोपार्डी भी बोलते हैं। The objective of this article is to avoid harassment which may be caused by successive criminal proceedings where the person has committed one crime. There is a law maxim related to this, nemo debet bis vexari. This means that no man shall be put twice in peril for the same offence. एक सेम सेम ऑफेंस के लिए तुम उसको एक से जब बार एक बार पनिशमेंट कर सकते हो, उसके लिए दूसरी बार नहीं कर सकते हो। ये उसे राइट मिला हुआ है कॉन्स्टिट्यूशन में। In which article of Indian Constitution doctrine of due process of law is included? तो कौन से आर्टिकल में है? ट्वेंटी वन में है। Article 21 says that no person shall be deprived of his life or personal liberty except according to procedure established by law. मतलब आर्टिकल 21 कहता है कि हम किसी को भी उसकी लाइफ से और उसकी पर्सनल लिबर्टी से डिप्राइव नहीं कर सकते हैं। प्राइवेसी का अधिकार है सबको, किसी की प्राइवेसी का हम हनन नहीं कर सकते हैं। यहाँ तक कि कोई तुम्हारे मोबाइल को भी चेक नहीं कर सकता, वो भी तुम्हारा प्राइवेसी में आता है। कोई तुम्हारे मोबाइल का को टैप भी नहीं कर सकता है, ठीक है। तो ये कहा गया है आर्टिकल 21 में, और इसको ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ भी कहा जाता है। Which article give safeguard to the fundamental right of arrested person? तो आर्टिकल 22 जो पर्सन अरेस्ट हो जाता है उसको सेफ गार्ड प्रोवाइड करता है।
Article 22 of the Constitution mentions that no arrested person shall be detained in custody without being informed as soon as may be of the ground for such arrest, nor shall he denied the right to consult and to be defended by a legal practitioner of his choice. पहली बात तो उसको बताना ज़रूरी है कि किस आधार पर तुम्हें गिरफ्तार किया गया, और दूसरा वो अपना लीगल प्रैक्टिशनर अपने बचाव में किसी भी वकील को ला सकता है। Under the Preventive Detention Act, a person can be arrested without trial for 3 month. 3 month से ज़्यादा के ट्रायल पर उसको अरेस्ट नहीं कर सकते हो। Article 22(4 of the Constitution of India says that no law providing for preventive detention shall authorize the detention of a person for a longer period than 3 month. केवल 3 मंथ तक रख सकते हो तुम उसे, अगर तुम्हें उसे गिरफ्तार किया है। मतलब जैसे अगर कहीं किसी इलाके में दंगे फसाद फैल गए हैं और पहले से ही वहाँ कोई अगर व्यक्ति जुर्म कर चुका है, उसको जेल हो चुकी है, तो सबसे पहले क्या करेंगे, अगर दंगे फसाद होने की आशंका है तो सबसे पहले उनको ही उठा लेंगे जिन पे उन्हें शक होता है, तो उसके आधार पर उन्हें जेल में रख सकते हैं। लेकिन उसके लिए एक मिनिमम टाइम है, 3 मंथ से ज़्यादा तुम उन्हें ऐसे नहीं रख सकते हो। नेक्स्ट है, which one of the following writs is regarded as the greatest safeguard for liberty of a person. तो हैबियस कॉर्पस, ठीक है, हैबियस कॉर्पस में बता दिया है कि कोर्ट ने क्या कह रखा है कि भाई उसे 24 घंटे के अंदर सुप्रीम कोर्ट के मजिस्ट्रेट के सामने पेश कर दो और उसका गिल्ट जो है वो भी उसे बताओ कि किस गिल्ट के आधार पे तुम्हें जेल में लाए हैं। नेक्स्ट है, bonded labour was abolished in India by an act of parliament enacted in the year. Bonded labour को एबोलिश किया गया इंडिया में और कौन सा act, by an act of parliament, और ये पार्लियामेंट ने ये एक्ट कब इनेक्ट किया था, 1976 में। Article 23(1 of the Constitution prohibits the traffic in human beings and forced labour. Any contravention of its provision shall be an offence punishable in accordance with law. The Bonded Labour System Abolition Ordinance 1975 was promulgated by the President on October 1975. To replace the said ordinance, the Bonded Labour System Bill 1976 was introduced in Parliament. The Bonded Labour System Bill 1976 was passed by both the House of Parliament और became an act in 1976 में। तो बॉन्डेड लेबर का बॉन्डेड लेबर सिस्टम था, बन गया था ये एक्ट 1976 में, दोनों हाउस ने इसको परमिशन दे दी थी। The child labour was prohibited in hazardous employment by, बताना है ये किसके द्वारा कहा गया था ये, तो ये all of the above. United Nation Charter में भी कहा गया है ठीक है, चाइल्ड की वर्क जो हजार्डस एम्प्लॉयमेंट है उसमें चाइल्ड लेबर को बच्चा उसमें काम नहीं कर सकता। जहाँ हजार्डस वर्क होता है, जिस फैक्ट्री में, माइन में या कंपनी में हजार्डस वर्क हो रहा है तो वहाँ पे कोई भी बच्चा काम नहीं कर सकता है। तो ये बात इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में भी कही गई है और ये the judgment of Supreme Court on ten December 1996 में जो जजमेंट आया था इसमें भी कही गई है और ये बात यूनाइटेड नेशन चार्टर में भी कही गई है। नेक्स्ट है without duties are like man without shadows. तो ये कहा है right, right without duties are like man without shadow. इन्होंने कहा है कि जो राइट है ना वे बिना ड्यूटीज़ के ऐसे ही हैं जैसे मैन जो है वो बिना शेडो के है। तो जैसे मैन के साथ उसकी शैडो जुड़ी हुई है, उसकी परछाई जुड़ी हुई है, ऐसे ही राइट के साथ व्यक्ति के साथ उसकी ड्यूटी जुड़ी हुई है। जो हमें फंडामेंटल ड्यूटीज़ प्रोवाइड की गई हैं उनकी बात हो रही है। In the context of India which one of the following is the correct relationship between right and duties. बताना करेक्ट रिलेशन क्या है। तो rights are correlative with duties, duties के साथ ये कोरिलेटिव हैं। In the context of India right and duties are correlative. According to Holland every right implies the active or possessive forbearance by others of the wishes of the party having the right. The forbearance on the part of other is called a duty. Right and duties are also phase of the same thing. The Supreme Court has observed that there may be a rule which impose on obligation on the individual or authority, and yet it may not be enforceable in court of law and therefore no give rise to a corresponding enforceable right in another person, but it would still be a legal rule because it prescribes a norms of conduct to be followed by such individual or authority. Thus right and duties are correlative. सही बात है भाई, अगर तुम्हें राइट प्रोवाइड करे गए तो कुछ तुम्हारी ड्यूटीज़ भी बनती हैं। अब ऐसा तो नहीं कि हमें भाई हमें तो राइट दे दिया है, सामने वाले की भी तो फ्रीडम का ध्यान रखना पड़ेगा ना। सामने अब ये तो नहीं कि भाई हमें तो म्यूज़िक सुनने का अधिकार दे दिया गया तो सुन रहे हैं म्यूज़िक, लेकिन हमें ये भी तो देखना पड़ेगा ना कि कोई सामने वाला उससे डिस्टर्ब ना हो। तो तभी तक है हमारे राइट भी, जब तक कोई सामने वाले की राइट का हनन ना हो रहा हो। ठीक है, तो हमारी ड्यूटी ये भी बनती है कि हम म्यूज़िक केवल उतनी ही उतनी ही आवाज़ में सुने कि कोई दूसरा डिस्टर्ब ना हो रहा हो। बाकी जो अदर ड्यूटीज़ हमारी नेशनल के प्रति, वो ड्यूटी से रिलेटेड चैप्टर हम ना आगे डिस्कस करेंगे। Right to privacy is protected as an intrinsic part of the right to life and personal liberty. Which of the following of the Constitution of India correctly and appropriately imply the above statement? तो यह है article 21 and the freedom guaranteed in part third.
Justice K S Puttaswamy and others versus Union of India is a landmark judgment of the Supreme Court of India which hold that right to privacy is protected as a fundamental right. इस केस में कहा गया था कि जो राइट टू प्राइवेसी है ना वो हमारा एक Fundamental Rights है और इसमें आर्टिकल 21 में इसकी बात हुई है, ठीक है। और केस का नाम ध्यान रखना है, बहुत ही बहुत ही इंपॉर्टेंट केस है पुट्टास्वामी केस, ठीक है। नेक्स्ट है right to privacy is protected under which article of the constitution of India. तो आर्टिकल 21 में हमारी प्राइवेसी के राइट की बात की गई है। चलिए तो आज हो गया आपका चैप्टर कंप्लीट। Fundamental Rights से रिलेटेड जितने भी क्वेश्चंस थे हमने फटाफट क्विक रिवीजन कर लिया है उनका, और इतना मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक था कि हर एग्जाम में इससे रिलेटेड क्वेश्चंस आते हैं। और जितने क्वेश्चंस आपने यहाँ डिस्कशन कर लिए ना सारे इंपॉर्टेंट, मतलब जो भी क्वेश्चंस बन सकते थे, ये 30-35 साल के जो क्वेश्चंस है ना, जो एग्ज़ाम में आए हुए क्वेश्चंस है उनका कंपाइलेशन है ये सब, तो इससे रिलेटेड, इससे बाहर तो क्वेश्चन ही नहीं जाएगा किसी भी एग्ज़ाम में आप, ठीक है। चलिए तो thank you so much watching for these videos.